दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग स्टीफन लीकॉक का लिखा एक वर्क डिस्कस करेंगे जिसका नाम है with a photographer. Stephen Leacock जो थे वो अपने वर्क्स को बड़ा कॉमिक मैनर में लिखते थे और ये कहानी भी अपीयरेंस के ऊपर कमेंट करती है। कई लोगों को अपनी अपीयरेंस को लेकर बहुत इनसिक्योरिटी होती है। तो इस वीडियो में हम लोग सब कुछ डिस्कस करेंगे। शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
दोस्तों, यहाँ पर हम लोग एक बहुत ही कमाल की शॉर्ट स्टोरी पढ़ेंगे विद अ फोटोग्राफर। इस कहानी के अंदर राइटर इनसिक्योरिटी की थीम से डील करता है। कहता है कि कुछ लोग होते हैं जिनको अपनी अपीयरेंस को लेकर बहुत कॉन्फिडेंस डाउन होता है। उसी चीज़ को यहाँ पर एक मजाकिया ढंग से बताया राइटर ने। शुरू करते हैं, एक first person point of view में लिखी हुई कहानी है। एक फोटोग्राफर के पास में जाता है और बोलता है, मुझे एक फ़ोटोग्राफ खिंचवानी है। फोटोग्राफर ने मेरी तरफ बिना किसी खास इंटरेस्ट के देखा। उस आदमी ने ग्रे कलर का सूट पहना हुआ था। उसकी आंखें ऐसी थी जैसे कोई साइंटिस्ट की आंखें। ज़्यादा डिस्क्रिप्शन नहीं दूंगा, आप सब जानते हो कि फोटोग्राफर कैसे होते हैं। यहाँ बैठिए सर, कहकर वो चला गया। थोड़ी देर में आता हूँ। और एक घंटा वो गायब हो गया। उतनी देर वहाँ पर पड़ी मैगजीन्स जैसे लेडी कंपेनियन नाम की मैगजीन पड़ी थी 1912 की, गर्ल्स मैगजीन थी 1902 की, और यहाँ 1888 की एक इन्फेंट जनरल भी पड़ा था, वो भी मैंने पढ़ डाला एक एक करके। लेकिन बंदा आ जाए मजाल है, नहीं आया। मैंने लगभग वहाँ पर मौजूद हर चीज़ पर नज़र मार ली थी और पूरे एक घंटे बाद में मुझे उसके फिर से दर्शन हुए। अंदर चलिए, बड़ा सीरियस लुक देता हुआ बोला। मैं गया भाई उसके स्टूडियो में, बैठिए, फोटोग्राफर बोला। मैं बैठा और देखा कि अचानक मेरी आंखों के सामने एक खतरनाक बीम ऑफ सनलाइट फिल्टर होकर मेरे फेस पर पड़ने लगी। फोटोग्राफर ने अपनी उस मशीन को रोल करके कमरे के बीचों बीच लाया जिससे वो फोटो खींचने वाला था, और पीछे से कपड़ा उठाकर उस मशीन में घुस गया। उसके अगले ही पल उसने फिर से मुझे देखने के लिए अपनी गर्दन बाहर निकाली और चुपचाप देख रहा था। हम्म, मैं तो चुपचाप देख रहा था जो कुछ भी हो रहा था। हम्म, उसने अपनी गर्दन को हिलाया और बोला, कुछ तो गड़बड़ है फेस में। मैं बोला कि पता है, काफ़ी पहले से पता है। उसने एक लंबी सी सांस ली और बोला कि फेस अगर ऐसा होता तो ठीक लगता। मैंने भी हामी भर दी क्योंकि मुझे लगा कि उस आदमी के दिल में दया है, तभी वो मेरे फेस को ठीक करना चाहता है। मैंने उससे पूछा भी कि आपने अपने करियर में कितने ऐसे फेसेस देखे हैं, लेकिन उसने मेरी बात पर ध्यान दिए बिना ही अपने काम में वो लगा रहा। बल्कि वो मेरे करीब आया और मेरे सिर को अपने हाथों में भर लिया, पकड़ लिया और थोड़ा सा ट्विस्ट किया। मुझे ऐसा लगा जैसे वो मुझे किस करने वाला है, तो मैंने भी अपनी आंखें बंद कर ली। लेकिन उसने ऐसा कुछ नहीं किया। I was wrong. बल्कि उसने मेरा चेहरा घुमा के थोड़ी देर तक खड़ा होके देखना शुरू किया, फिर से गहरी सांस ली मुझे ये सिर कुछ खास ठीक नहीं लग रहा है। फिर से वो अपनी मशीन के पास में गया और बोला, थोड़ा सा अपना मुँह खोलिए। मैंने कोशिश की खोलने की, नहीं नहीं, बंद कर लो। ये कान ठीक नहीं है, आँखें की, आँखों की पलकें थोड़ा नीचे करो, इन हाथों को अपने घुटनों के ऊपर रख लो, थोड़ी सी अपनी खोपड़ी को ऊपर करो ना जाने मन, या दैट्स बेटर. आ अब छाती फुलाओ, दैट्स इट. अब अपने हिप्स को अपनी एल्बोज के बराबर लाओ, आ, सब ठीक है। पता नहीं क्या कमी लग रही है। अब मुझे गुस्सा आ रहा था, चुप, हटो, ऐसा मेरे मुँह से निकल गया। मेरा फेस मेरा है समझे, तुम्हारा नहीं। चालीस सालों से मैं इसी चेहरे के साथ हूं और मुझे पता है इसमें क्या कमियां हैं, कितनी कमियां हैं, लेकिन ये मेरे पास एक ही है। अब क्या करूं इसका, ऐसा ही है जो भी है। मैंने इसे प्यार करना सीख लिया है। फोटो लेनी है तो लो, वरना मैं तो चला। उसी मोमेंट मैं अपनी फोटो क्लिक, मतलब उठने लगा अपनी सीट से, तो फोटो क्लिक हो गई। वो मुझे बोला कि सैटरडे को मैं आपकी फोटोग्राफ दे दूंगा। ठीक है भाई, सैटरडे का वादा कर दिया और मैं वहां से चला गया। अब सैटरडे को जब मैं उसके पास में गया और फोटो देखी तो मैं शॉक हो गया, ये मैं हूं? उसने पूरी तरह से फोटो को रीटच कर दिया था, मतलब एडिट करके फोटो को एकदम चेंज कर दिया था। मैंने कहा ये आंखें तो मेरी है ही नहीं। वो बोला सर आप ही की है, और आईब्रोज कहाँ गए? वो तो मैंने गायब कर दिए। गायब क्यों कर दिए? क्योंकि वो मुझे अच्छे नहीं लग रहे थे। मैंने कहा अरे भाई मैं तेरे पास एक ऐसी फोटो खिंचवाने आया था जो नॉर्मल हो, ऐसी फोटो खिंचवाने नहीं आया था जिसमें मैं लगूँ ही नहीं। मैं फोटो खिंचवाने आया था ताकि मेरे मरने के बाद मेरे परिवार वालों के पास एक निशानी की तरह वो फोटो रहे, ताकि वो मुझे याद रखें। अब ऐसी आर्टिफिशियल फोटो का मैं क्या करूं? तू इसको रख ले, इसमें जो चेंज करना है वो करता रहे, तू रख, अपने फ्रेंड्स के लिए रख, अपने लिए रख, अपने स्टूडियो के लिए रख, मुझे नहीं चाहिए। कहकर मैंने वो फोटो उसके मुंह पर मार दिया और वहां से चला आया। और यहीं पर ये कहानी खत्म होती है। पहले इस कहानी में स्टीफन लीकॉक ने एक बड़ी इंटरेस्टिंग सोशल कमेंट्री की है। कुछ लोगों को अपनी अपीयरेंस पसंद नहीं होती, अपने लुक्स पसंद नहीं होते, लेकिन उन लोगों के पास में अपने अपीयरेंस को एक्सेप्ट करने के अलावा कोई और विकल्प होता ही नहीं है। लेकिन फिर भी न जाने क्यों वो उन चीज़ों को चेंज करने में लगे रहते हैं। कहानी को एक कॉमिक मैनर में सुनाने का मकसद ये था कि लोगों के दिमाग में डायरेक्टली जाकर ये चीज़ बैठ जाए।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये कहानी समझ में आई होगी। चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।